हेलो, मैं doctor C B Yadav, faculty of Rajasthan University, आप सबका यूट्यूब के इस मंच पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे Assistant Professor के Interview के बारे में। और ये चर्चा चूँकि जैसे कि आप जानते हो मैंने बहुत सारे वीडियोस पहले भी जारी किए हैं, लेकिन ये चर्चा कुछ मायनों में बहुत विशिष्ट भी है और बहुत महत्वपूर्ण भी है। आ, इस चर्चा का जो बेस है वो ये है कि मध्य प्रदेश के जो विद्यार्थी है जो Assistant Professor की तैयारी कर रहे हैं, उनका मेरे पास पिछले पाँच सात दिन से लगातार जो एक विशेष प्रकार का कन्वर्सेशन चल रहा है, उसमें वो जो कंफ्यूजन की स्थिति उनके बनी हुई है कि Assistant Professor की तैयारी करने के लिए जिला तैयार करे, हॉबीज़ तैयार करे और पता नहीं क्या क्या वो जो चीज़ें बता रहे हैं। और मुझे बाद में समझ में आया कि ये चीज़ें वो क्यों बोल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो एमपी के विद्यार्थी बोलते हैं, बिहार के विद्यार्थियों के साथ भी ये प्रॉब्लम है। राजस्थान में RPSC के Assistant Professor के Interview चल रहे हैं, उनके विद्यार्थियों में भी है, लेकिन वो कम है। एमपी और बिहार में ज़्यादा क्यों है? क्योंकि वहाँ एक लंबे समय के पश्चात, लंबे समय के पश्चात नहीं, शायद पहली बार Assistant Professor में Interview जो है पार्ट जो है Interview के माध्यम से भर्ती हो रही है, जो मुझे उन्होंने बताया। तो उनके पास जो इस Interview को लेकर के जो समझ है वो समझ Civil Services के Interview वाली समझ है। और ये बात केवल उन पे लागू नहीं होती, ये बात मैं अब जनरलाइज कर देता हूँ। जब भी Interview की बात होती है तो Interview के भीतर अगर आप यूट्यूब और उस सोशल मीडिया पे जाएंगे तो Civil Services के Interview के कंटेंट आएंगे, तो उनको सुन करके आप एक समझ बना लेते हैं। या फिर आप अपने दोस्तों से पूछते हो या किसी और से पूछते हो तो वो भी वही चीज़ बताता है जो Civil Services के Interview के बारे में उसने सुन रखी है। या जितने आपने देखा ही होगा कोचिंग वगैरह या कोई इंस्टीट्यूट वगैरह चलते हैं तो वो Civil Services या दूसरे प्रकार के इंस्टीट्यूट ही चलते हैं, उन्हीं के भीतर फिर एपी का भी ज्ञान बांटने लग जाते हैं। तो दोस्तों, ये समझने की बात है कि Assistant Professor का Interview Civil Services का Interview नहीं है, यह इसकी अपनी अलग मांग है। और जब तक इस मांग को सही से नहीं समझेंगे आप, तब तक आप इसके बारे में सही से बात नहीं कर सकते। हमारा Interview प्रोग्राम चल रहा है, मैं रोज़ कम से कम 10-12 स्टूडेंट से रोज़ पर्सनली उनसे रूबरू होता हूँ, तो मुझे बहुत बेहतर तरीके से, केवल ऐसा ही नहीं है, मैं इसलिए भी थोड़ा सा आपको ये बात बहुत ही डिटर्मिनेशन और कॉन्फिडेंस से कह रहा हूँ क्योंकि मैंने Civil Services की एग्ज़ाम पास ही नहीं की, मैंने दो साल सिविल सर्वेंट रहा हूँ राजस्थान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में, उसके बाद में मैं राजस्थान यूनिवर्सिटी के भीतर आया हूँ, तो मैंने दोनों चीज़ों को जिया है। Civil Services वालों को खूब गाइडेंस प्रोग्राम दिए और अब मैंने एकेडमिक फील्ड में बहुत काम किया। तो दो अलग अलग चीज़ें हैं, ये दोनों को आप एक जगह नहीं कर सकते हो। और इनकी बारीकियों को समझना मुझे लगता है कि एक विद्यार्थी के लिए जो Assistant Professor का Interview दे रहा है, इनकी बारीकियों को समझना बहुत ज़रूरी है।
मैंने ये पूरा लेक्चर पहले रिकॉर्ड कर दिया था, लेकिन क्या हुआ कि आ, मेरा जो वीडियो जो ऑडियो था वो म्यूट रह गया, <laughs> तो पूरा पूरा मेहनत दोबारा करनी पड़ रही है। तो पहले की लिखी हुई चीज़ है जिसको मैं दोबारा से आपको सिर्फ संक्षिप्त में बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, जो साक्षात्कार है, ठीक है ना, वो साक्षात्कार में आप सभी मानते हैं कि ये कोई नॉलेज का टेस्ट नहीं, ये तो पर्सनैलिटी का टेस्ट है। तो भैया सबसे पहले ये पता कर लो कि एक सिविल सर्वेंट की पर्सनैलिटी और प्रोफेसर की पर्सनैलिटी एक ही होती है क्या? तो निश्चित तौर पर ही जब आप इस पॉइंट पे जाओगे तो आपको बहुत बात क्लियर हो जाएगी। और एक सिविल सर्वेंट की पर्सनैलिटी प्रोफेसर की पर्सनैलिटी से बिल्कुल अलग है। जैसे सिविल सर्वेंट एक जर्नलिस्ट होता है, उसकी उसका जो माइंडसेट या उसकी जो वैल्यूज़ है उसमें ऑब्जेक्टिविटी और इम्पार्शियलिटी, न्यूट्रलिटी होना चाहिए। आ, उसको पोस्ट कॉर्ब एक्टिविटीज़ करता है, वो एक अच्छा लीडरशिप लीडर होता है। जबकि एक प्रोफेसर इस एक्सपर्ट होता है, उसका अपने विषय से गहरा लगाव होता है, उसमें जिज्ञासा होती है नॉलेज के प्रति, भूख होनी चाहिए, और वो रिसर्च के प्रति, जैसे रिसर्च उसका जीवन का एक अहम हिस्सा होता है। और कम्युनिकेशन स्किल सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है एक प्रोफेसर के लिए, क्योंकि वो टीचिंग भी करवाता है। तो बताइए, ये दो तरह की पर्सनैलिटी दोस्तों, जब दोनों पर्सनैलिटीज़ के एट्रीब्यूट्स अलग अलग है तो निश्चित तौर पर दोनों के Interview में पर्सनैलिटी टेस्ट भी अलग अलग होगा। तो यही से बात बहुत क्लियर हो जानी चाहिए। चलिए हम कुछ चीज़ों को देखते हैं देखते हैं। देखिए, पहले मैं उन बातों पे आता हूँ जहाँ दोनों के Interview में सिमिलरिटी है, लेकिन उसके बावजूद भी माइनर डिफरेंस है, उनको देखते हैं। जैसे आ, पहनावा, ड्रेस, दोनों में बहुत डिसेंट ड्रेस सेंस होनी चाहिए, है ना। आप अगर साड़ी या सलवार सूट महिलाओं के लिए, गर्ल्स के लिए, पुरुषों के लिए आप पैंट शर्ट, पैंट में जनरली Civil Services में एक ट्रेंड देखा गया है, blue shirt, navy blue pant. लेकिन एक प्रोफेसर की पर्सनालिटी में मैंने देखा है कि थोड़ा वाइट, ऑफ वाइट लाइनिंग, है ना, थोड़ा पैंट भी आ, आप देखिए थोड़ा ग्रे कलर का, लाइट ब्लैक सी, है ना, ऐसे जो है ना, तो हल्का फुल्का पहनावा में, बाकी तो सिमिलर सिमिलर है। दो चीज़ों पे ज़रूर ध्यान देखिए दीजिएगा, विशेषकर मेरे पुरुष मित्रों से कह रहा हूँ, बेल्ट और जूते, इनको इनको मिस कर देते हैं, इनको ज़रूर देखिएगा, <laughs> ये सही होने चाहिए। आ, इसी तरह से बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज में आ, दोनों में ही एक डिसेंट बॉडी लैंग्वेज होना चाहिए। अनावश्यक हाथों का मूवमेंट, पैरों का मूवमेंट, बॉडी का मूवमेंट नहीं होना चाहिए। एक कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज होनी चाहिए, एक प्रॉपर आई कांटेक्ट होना चाहिए, सीधी कमर होनी चाहिए, क्वेश्चंस पूछते समय थोड़ा आगे झुकाव होना चाहिए, सामान्य बात है। लेकिन फिर भी एपी के Interview में मैं ये मानता हूँ कि जो आई कांटेक्ट है वो मोर डीप होता है, क्योंकि कम्युनिकेशन इम्पोर्टेंट है वहाँ। इसी तरह से प्रस्तुतिकरण में हम देखते हैं कि दोनों में ही एक एक डिसेंट प्रस्तुतिकरण हो, एरोगेंसी नहीं दिखनी चाहिए, नहीं है आप ऐसे शब्दों का इस्तेमाल होना चाहिए। जहाँ तक मेरी समझ है सर, मुझे पूरा तो पता नहीं, लेकिन फिर भी मैं आप अनुमति दे तो मैं ये बताने की कोशिश कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो इसे एक प्रस्तुतिकरण होता है, नहीं है। लेकिन फिर भी Assistant Professor के Interview में प्रस्तुतिकरण में थोड़ा सा बॉडी लैंग्वेज में हाथों का मूवमेंट अलाउ होता है, क्योंकि वहाँ चीज़ों को थोड़ा समझाना होता है। लेकिन Civil Services में हाथों का मूवमेंट बहुत कम, नील बराबर नील होना चाहिए। विनम्रता दोनों में ही, पोलाइटनेस, लेकिन फिर भी आ, एक प्रोफेसर के लिए इंटेलेक्चुअल एथिक्स में अपनी बात पे अड़े रहना, अपनी बात जो सोचते हो उस पर डट जाना। लेकिन जहाँ तक Civil Services में होता है कि पोलाइटनेस ठीक है, हम हम एक सामंजस्य बैठाने वाली बात होती है। तो आ, लगभग दोनों में एक जैसी ज़रूरत है, लेकिन फिर भी मामूली सा अंतर है। तो पहले हम उन चीज़ों को लिए हैं, अब मैं आता हूँ उन बातों पे जहाँ व्यापक अंतर है। देखिए, एक तो हम वो बात करेंगे जो केवल और केवल Assistant Professor के Interview के लिए ज़रूरी है, केवल इसके लिए। और एक यह है कि दोनों के लिए ज़रूरी है, लेकिन दोनों बिल्कुल अलग अलग है। कैसे, बिना समय गवाए हम उन पे आते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, केवल एपी के लिए जो ज़रूरी है, नंबर एक रिसर्च एप्टीट्यूड, नहीं है रिसर्च एप्टीट्यूड, ये इसका Civil Services से कोई लेना देना नहीं। रिसर्च जो है ये एक प्रोफेसर की जान होती है, जीवन का एक अहम हिस्सा होता है। इसलिए रिसर्च के प्रति आपका क्या दृष्टिकोण है, आप आप रिसर्च के प्रति कितना झुकाव है और रिसर्च को कितना जानते हैं, और अगर आप कोई रिसर्च पीएचडी किए हुए हैं तो फिर उस टॉपिक के भीतर आप कितना गहरा रुचि रखते हैं, ठीक है ना, तो वो बहुत ज़रूरी चीज़ है। उसका Civil Services से कोई लेना देना नहीं है। दूसरी तरह है टीचिंग स्किल। मेरा मानना है कि ये की है सिलेक्शन की, Interview में ज़्यादा स्कोर लाने की। टीचिंग स्किल, मैंने मेरा एक जो Interview प्रोग्राम में जो मेरी ऐप पे अगर आप देखेंगे तो मैं इस पे बहुत डिटेल से चर्चा करता हूँ। एक वीडियो इसी पे आप देख लीजिए, इसी यूट्यूब चैनल पे मैंने पहले जारी किया है कि कैसे बोर्ड टीचिंग होती है। लेकिन जो टीचिंग स्किल होती है वो टीचिंग स्किल Assistant Professor के लिए बहुत ज़रूरी है। बोर्ड और आपके बोलने का जो सिंक्रोनाइजेशन है, आपकी भाषा में उतार चढ़ाव है, आपकी बॉडी लैंग्वेज है, आपका जो बोर्ड वर्क है, नहीं है, दो से तीन मिनट मात्र इतना टीचिंग होता है, लेकिन उसके भीतर आप प्रभाव छोड़ जाओ, बहुत बड़ी बात होती है। नहीं है, मैं इस पर भी चर्चा अलग से डिटेल से करता हूँ, लेकिन ये यहाँ है। और एक तीसरी चीज़ है, वो है लिटरेचर का नॉलेज, अपने विषय का लिटरेचर का नॉलेज, ये केवल एपी के लिए ज़रूरी है। ये तीनों ही बातें केवल Assistant Professor के लिए ज़रूरी है। और मित्रों, अब आपको बहुत अच्छी सी ये बात समझ में आ जानी चाहिए कि Civil Services के Interview और Assistant Professor के Interview में मतलब ऐसा मत समझ लीजिए कि बात करने का मतलब बात करके बोल के आना है, प्रश्नों का जवाब दे के आना है। तीनों इसके पिलर ही अलग है। मूलभूत पिलर देखिए आप एपी के Interview के, तो पिलर ही अलग है। तो जब पिलर ही अलग है तो Interview में फिर आप उन सब चीजों में एनर्जी क्यों खर्च कर रहे हो? Assistant Professor के पिलर्स पे काम करो मित्रों, ये जरूरी है आपको समझना है, ये तीन पिलर बहुत जरूरी है। चलिए मैं फिर आ, थोड़ा सा और आ, बताता हूँ इनमें। देखिए व्यापक अंतर क्या है जो दोनों में होता है लेकिन फिर भी बहुत कुछ अलग है। जैसे फॉर एग्जांपल Civil Services का जो Interview है, मैंने आपको बताया जनरलिस्ट है, ये स्पेशलिस्ट है, ये तो सामान्य है, वो हरपन मोला होता है, सबका थोड़ा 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 नॉलेज, हिस्ट्री भी आए, पॉलिटी भी आए, साइंस भी आए, है ना, सब कुछ। लेकिन उसमें एक विषय के भीतर उतरना, उससे बाहर आपको जनरल नॉलेज है या नहीं है, इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। इसी तरह से जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं दूसरी वाली चीज़ पहले बताता हूँ, ये वाली, ये ये बेसिक अंतर है एपी के Interview और आ, जो है Civil Services के Interview में। मित्रों जो जो Civil Services का Interview होता है वो, वो हॉरिजॉन्टल चलता है। हॉरिजॉन्टल का मतलब है कि वो उसमें एक क्वेश्चन, फिर दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, ऐसे ऐसे क्वेश्चन चलते हैं। जबकि Assistant Professor के Interview में एक क्वेश्चन का जो आप उत्तर देते हो उस उत्तर से फिर एक दूसरा क्वेश्चन निकलता है, उसका आंसर देते हो उससे फिर एक तीसरा क्वेश्चन निकलता है, उसका आंसर से फिर एक चौथा क्वेश्चन निकलता है, और आपका एक ही टॉपिक के भीतर अंदर जाना, फिर अंदर उतरना, फिर अंदर उतरना, फिर अंदर उतरना। दोनों Interview की प्रोसेस ही बेसिकली बिल्कुल प्रोसेस ही बिल्कुल अलग है। ये मैं नहीं कहता बिल्कुल एकदम अलग है, लेकिन बहुत कुछ अलग है ये। इसलिए आप आपको मैं इसलिए कहता हूं कि इसलिए बच के रहिए Civil Services वालों से। दूसरी चीज़ होती है कि Civil Services में करंट अफेयर चूंकि हर फॉर्मूला है तो करंट का नॉलेज महत्वपूर्ण है, और उसमें भी करंट की जो इश्यूज मुद्दे होते हैं वो, लेकिन Assistant Professor में करंट से रिलेटेड उन मुद्दों की समझ होनी चाहिए, केवल उन मुद्दों की ज़्यादा समझ होनी चाहिए जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है। जैसे आप जूलॉजी के स्टूडेंट है तो स्टेम सेल्स नहीं है, आपका क्लोनिंग और क्लोनिंग एथिक्स, आपकी डीएनए फिंगरप्रिंट नहीं, इस तरह की चीज़ें नहीं। अगर आप आप केमिस्ट जैसे मान लीजिए कि आप केमिस्ट्री के स्टूडेंट हो तो फिर उसी तरह से केमिस्ट्री की जो अलग अलग चीज़ें चल रही है इस समय नहीं है, पॉलीमर्स क्या होते हैं और दूसरी सारी चीज़ें। अगर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हो तो आईआर और दूसरे तमाम तरह के मुद्दे। तो मैं कहने का मतलब यह है कि उस करंट रिलेटेड इश्यूज जो विषय से रिलेटेड हो वो एपी में तैयार करना। तो दोनों की बिल्कुल प्रोसेस अलग अलग है। इसी तरह से ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन आपको यही है कि भैया Interview की तैयारी करनी है तो अपना जिला तैयार करो, जिले का भूगोल, इतिहास, संस्कृति सब कुछ पढ़ते रहो, उनका करंट देखो, लग रहे हैं करंट के, है ना, और उसमें बहुत लग रहे हैं, अपनी हॉबी तैयार करो। और यही तैयारी का मतलब मैंने जो समझा, स्टूडेंट Interview की तैयारी के नाम पे ये कचरा तैयार कर रहा होता है। मित्रों रुको रुको, Assistant Professor में इन चीज़ों का इतना महत्व नहीं है। Civil Services में Assistant Professor में मैं ये नहीं कहता कि इनका बिल्कुल महत्व नहीं है, लेकिन अपने विषय से रिलेटेड ये चीज़ें हो उनका महत्व है। या फिर आपको एक Interview के लिए एक आपको होता है ना कि थोड़ा आपको सामान्य करने की प्रक्रिया के तहत आपको इस तरह की चीज़ें पूछते हैं, लेकिन फिर भी वो पूछते हैं उस विषय से रिलेटेड। जैसे मान लीजिए कि आप ज्योग्राफी के स्टूडेंट हो तो फिर आपके ज़िले की ज्योग्राफी, आप इतिहास के हो तो आपके इतिहास, या आप मान लो कि आप हिंदी के, हिंदी लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो आपके उस क्षेत्र में से कौन ऐसा साहित्यकार हुआ नहीं है, तो उसका कोई वहाँ की विशेष चीज़ जो साहित्य की रही है वो, या विशेष संस्थान रहा है वो। तो कहने का मतलब है कि ये एपी में उनको देखने का नज़रिया बिल्कुल अलग होता है। तो आप उन्हीं के पीछे मत भइए, उनकी बजाय आप विषय पे फोकस कीजिए। बायोडाटा से संबंधित जो सवाल होते हैं, सवाल तो एक ही है, उत्तर बिल्कुल अलग है। आप सिविल सर्वेंट क्यों बनना चाहते हैं, आप Assistant Professor क्यों बनना चाहते हैं, दोनों के उत्तर में जमीन आसमान का फर्क है। आप Civil Services क्यों, सर्वेंट क्यों बनना चाहते हैं? सर मैं समाज सेवा करना चाहता हूँ क्योंकि इस पद की एक प्रतिष्ठा है, उसका प्रभाव व्यापक होता है, सर इसमें अलग अलग क्षेत्रों का अनुभव होता है और मैं ये सब कुछ चाहता हूँ। नहीं है, मेरा तो इसमें रुचि रही है, मैं तो उससे इंस्पायर्ड हुआ हूँ, मैंने कलेक्टर देखा, फला देखा, अलग अलग होते हैं। लेकिन एक Assistant Professor के लिए ध्यान दीजिए इसमें कि आप क्यों बनना चाहते हैं, तो फिर आपके पॉइंट बिल्कुल अलग होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सर मैं तो यही बनना चाह रहा था, सर मैं इस विषय को के प्रति मेरी गहरी रुचि है, इस विषय को मैं और गहरे से जानना चाहता हूँ, सर मैं इस विषय में अपना और बेहतर योगदान देना चाहूँगा और इसके लिए शोध को मैं बढ़ावा देना चाहता हूँ और ये मुझे एक अच्छा प्लेटफॉर्म उपलब्ध करवाता है। सर मेरा टीचिंग के प्रति भी एक रुझान है। तो आपका आंसर के पॉइंट में ये नहीं करा कि ऐसे ही बोलना, लेकिन आपके आंसर के पॉइंट ये होने चाहिए, ठीक है। इसी तरह से इसमें बायोडाटा से रिलेटेड जो एपी के क्वेश्चन होते हैं वो उससे बिल्कुल अलग होते हैं। जैसे आपने पीएचडी क्यों नहीं किया, या आपने यही विषय क्यों चुना, नहीं आप, आप आपकी क्या वजह रही है विषय चुनने की, आपकी ये एकेडमी जो आपका जो सीवी है, आपका जो जो आपका अध्ययन रहा उसमें ये गैप क्यों आया, आप इसमें क्या कर रहे थे, आपने कौन से पेपर ऑप्शनल थे, उन ऑप्शनल पेपर में आप कौन कौन से पेपर्स थे, उसमें ऑप्शनल पेपर कौन से थे और उसकी कौन सी बुक्स पढ़ी, ये सारी चीज़ें ज़रूरी होती है एपी के Interview में। जबकि Civil Services के बायोडाटा में बिल्कुल फिर अलग चीज़ें हो जाती है जिन पे मुझे नहीं लगता कि यहाँ इस लेक्चर में मुझे बात करनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये सारी चीज़ें Civil Services के Interview में नहीं पूछी जाती, ये एपी के Interview में ही होती है। आ, इसी तरह से फिर आता है कि हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस, ये एक चीज़ है, इस पे भी मैंने देखा कि बहुत कन्फ्यूजन्स होता है। हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस Assistant Professor में बहुत कम चांसेज है पूछने की। ये Civil Services में होते हैं कि आप किसी जगह गए, आग लग गई, आगजनी हो गई, भीड़ आ गई, क्या करेंगे उस परिस्थिति में, तो ये असिस्टेंट उसमें सॉरी Civil Services के Interview में होते हैं। Assistant Professor में या तो ये होते नहीं है मित्रों, और अगर होते भी हैं तो फिर ये रिसर्च एथिक्स से जुड़े हुए चीज़ या क्लासरूम एथिक्स या क्लासरूम मैनेजमेंट से जुड़े हुए क्वेश्चंस रहते हैं। जैसे कि आप किसी का रिसोर्सेज यूज कर रहे हो, मैटर यूज कर रहे हो, तो आप उसको फिर कैसे देंगे अपने लेक्चर में जब आप इसे यूज कर रहे हो। मान लीजिए कि मैं अभी लेक्चर दे रहा हूँ और उसमें मैं किसी की कोटेशन या किसी का मैटर यूज कर रहा हूँ, तो उसे कोट कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, ये रिसर्च एथिक्स, ये एथिक्स है टीचिंग की। तो इससे रिलेटेड चीज़ें जो है पूछी जा सकती है, जिसकी भी मैंने देखा कि बहुत कम प्रवृत्ति रही है। आ, तो इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि आखिर जांचते क्या है, ये मैंने आपको बता दिया कि Civil Services में एक ऑलराउंडर पर्सनालिटी देखते हैं, सभी विषयों का कॉमन नॉलेज, एक Civil Services के फाउंडेशनल वैल्यूज कितने हैं, उसमें लीडरशिप क्वालिटी कितनी है, उसमें स्ट्रेस मैनेजमेंट कितना है। जबकि Assistant Professor के Interview के लिए अगर आप देखेंगे तो उसका विषय का नॉलेज, विषय के भीतर किसी टॉपिक में टॉपिक विशेष पर उतर जाना, आ, उसकी उसका रिसर्च एप्टीट्यूड, उसकी रीडिंग कैपेसिटी, रीडिंग में भी उसका किस तरह का लिटरेचर वो पढ़ता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, उसकी टीचिंग एप्टीट्यूड नहीं है, उसकी कम्युनिकेशन स्किल, शब्दों पे उतार चढ़ाव, किस शब्द पे जोर, भाषा कितनी अच्छी है, ये सारी चीज़। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसकी इंटेलेक्चुअल एथिक्स नहीं है, उसकी इंटेलेक्चुअल एथिक्स आप नेट पे गूगल बाबा के पास जाके देखना, मतलब आपका विषय के प्रति जो ज्ञान या रुझान है वो उस ज्ञान के साथ डट जाना और उसमें डटे रहना। क्योंकि इंटेलेक्चुअल एथिक्स का मतलब ये होता है कि जो आप सोचते हैं और जो आपका विषय कहता है वही बात कही है, नहीं कि सामने वाले को क्या अच्छा लग रहा है। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है। और इसी तरह से मैं मेरे Interview के एक्सपीरियंस में बताऊंगा, मैंने मेरा जो सिलेक्शन हुआ राजस्थान यूनिवर्सिटी में हाईएस्ट स्कोर भी आया, उसकी एक वजह थी मैंने इंटेलेक्चुअल एथिक्स का बहुत शानदार प्रदर्शन किया उस Interview में, लेकिन वो कभी अन्य जगह बताऊंगा मैं उस बात को। आ, इसी तरह से Assistant Professor के Interview की तैयारी, अब सवाल होता है कि सर आप सारी चीज़ें तो बता देते हो, लेकिन हम क्या करें? तो मैं ज़रूर बताता हूँ कि एक विद्यार्थी के तौर पर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए दो तीन चीज़ें हैं मित्रों, वो ज़रूर करनी चाहिए आपको। नंबर एक बात, पहला काम आप करें कि विषय से संबंधित आप लिटरेचर का पता करो, क्योंकि आपने अब तक जो पढ़ाई की है मुझे अच्छे से पता है, नोट्स, यूट्यूब के कई वीडियोज, कई lecture, coaching, guide, no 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 no, आपको ज़रूरत है, आपका टेस्ट है कि आप उस विषय का कितना बेहतरीन लिटरेचर तक आप पहुंचे हो। कम से कम उस लिटरेचर को लिखो तो सही, पता करो, थोड़ा पढ़ो उसको, देखो, जानो। ऐसा नहीं हो कि उस विषय के अच्छे लिटरेचर से आप बिल्कुल अपरिचित हो, ये नहीं चलेगा। नंबर एक काम। नंबर दूसरा काम, अगर आप पीएचडी हो तो अपने शोध के टॉपिक की बहुत गहरे से गहरे से टॉपिक की तैयारी करो। क्या हाइपोथेसिस थी, क्या ऑब्जेक्टिव थे, वे टॉपिक क्यों चुना आपने, क्या आपके सोर्सेज रहे, प्राइमरी सोर्स क्या, सेकेंडरी सोर्स क्या, क्या फाइंडिंग्स रही, कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज लिए आपने उसमें, किस तरह के कंक्लूजन्स निकले, क्या वीकनेस, क्या कमियां है आपकी रिसर्च में, नहीं है, ये सारी चीज़ें आप उसमें ज़रूर देखो, क्या मेथडोलॉजी आपने यूज ली है। एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपको करनी चाहिए Assistant Professor के एस्पिरेंट्स को, Interview के एस्पिरेंट्स को, कि उन्हें पूरा विषय पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ने की ज़रूरत का मतलब ये नहीं कि बिल्कुल ना देखें, देखो थोड़ा थोड़ा पूरा देखो, लेकिन उसके एक या दो जो क्षेत्र है, टॉपिक नहीं, एरियाज, उनके उनकी डीपली तैयारी करो। डीपली का मतलब मैं आ, कहता हूँ कि उससे रिलेटेड सब चीज़ें देखो और उस पर बोलने का प्रैक्टिस करो। यह है आपकी तैयारी के असली मायने। और इसी तरह से कम से कम चार पांच टॉपिक ऐसे लो जिन पे आप टीचिंग की प्रैक्टिस करो। और प्रैक्टिस, जैसे मेरे पूरे Interview प्रोग्राम में ये प्रैक्टिस ही मैं मैन करवाता हूँ क्योंकि यही इंपॉर्टेंट है। और ये प्रैक्टिस कोई दो तीन मिनट की नहीं, मैं मेरा सजेशन है कम से कम तीस मिनट एक टॉपिक पे बोलने का अभ्यास करो, फिर उस टॉपिक को तीन चार मिनट में आप कैसे प्रस्तुत करेंगे। तो ये प्रैक्टिस मोर एंड मोर, मतलब प्रैक्टिस ही आपकी एपी के Interview की तैयारी है, सार ये है, ठीक है। तो अभ्यास और अभ्यास, बोलने का अभ्यास करते रहो। यह है इस पूरे अभ्यास में मैं क्या योगदान दे सकता हूँ। तो हम एक आ, इसका Interview प्रोग्राम चला रहे हैं। आ, बहुत आ, मुझे भी इतनी अपेक्षा नहीं थी, आ, मुझे मतलब आशा ही नहीं थी कि ये प्रोग्राम इतना पॉपुलर हो जाएगा। आज हमारा Interview प्रोग्राम आ, बहुत पॉपुलर हो रहा है। मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान के विद्यार्थी जहां ये Interview चल रहे हैं, बहुत बड़ी संख्या में इस प्रोग्राम से जुड़े हैं। मेरे पास भी मेरे पास इतना समय भी नहीं था क्योंकि Interview प्रोग्राम में हर विद्यार्थी को अलग अलग समय देना पड़ता है। ये कोई क्लासरूम से पॉसिबल नहीं है। मुझे भी लगता है कि पचास बच्चों को लेकर क्लासरूम लगा दूं, लेकिन उससे नहीं होगा क्योंकि हर स्टूडेंट्स की Interview का एरिया, उसकी ज़रूरत बिल्कुल अलग अलग है, इसलिए हर विद्यार्थी के साथ अलग अलग ही इंटरेक्शन करना पड़ता है। और ये प्रोग्राम में हमने दो तीन चीज़ें मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। एक तो ये सभी विषयों के लिए है, ऑफलाइन मोड पे भी है, Jaipur में है ऑफलाइन मोड पे राजस्थान, और ऑनलाइन मोड पे भी, और मिक्स मॉडल ज़्यादा है, ठीक है। तो उसकी कुछ चीज़ें तो ऑनलाइन मुझे लगता है ज़्यादा बेटर हो जाती है, तो क्यों उतनी दूर आने जाने का समय ख़राब करें। प्रैक्टिस ओरिएंटेड है पूरा। इसमें पांच एक्टिविटीज़ है। एक है वन टू वन सेशन होता है हमारा, जिसमें मेरे साथ आप सबसे पहले बैठते हो। जैसे आप कोर्स ले लेते हो, कोर्स कैसे लेते हैं, आप एक ऐप डाउनलोड करते हैं, सीबी कैंपस ऐप नहीं है, सीबी कैंपस ऐप जो है ये ऐप डाउनलोड करेंगे। ये ऐप डाउनलोड प्ले स्टोर से करके फिर कोर्स है Assistant Professor का, वो आप आप उसको सब्सक्राइब कर लेंगे, तो फिर हमारी टीम आपसे संपर्क करती है। तो एक one to one session offline online दोनों है। एक बोर्ड टीचिंग सेशन है हमारा, बोर्ड टीचिंग सेशन जो जो आप तैयारी करेंगे, फिर उसके बाद में हम दस पंद्रह बच्चों को ऑफलाइन बुलाते हैं और ऑनलाइन मोड पे हमारी टीम गाइड करेगी। इसी तरह से ओरिएंटेशन प्रोग्राम है, कुछ एक्सपर्ट से चर्चाएं होती है, एक्सपर्ट से मीट, मतलब आपको सब्जेक्ट एक्सपर्ट से डाउट क्लियर क्लियरेंस के लिए हम उनसे मिलाते हैं, ग्रुप में भी मिलाते हैं, इंडिविजुअल भी मिलाते हैं, मॉक Interview होता है। तो इस तरह से एक कंटिन्यूअस मेंटरशिप प्रोग्राम है। ऐसे आप इसे आप जुड़ सकते हो, आप इसे मेरे से संपर्क करना चाहते हो, जनरली आपकी रहती है। बिल्कुल मैं कोई बहुत बड़ा महान इंसान नहीं हूँ जो इतना दूर मैं आपसे, मैं विश्वास पे मेरे नंबर देता हूँ nine double eight seven eight nine eight one eight one, ये मेरे मोबाइल नंबर है। लेकिन केवल टेक्स्ट मैसेज, कॉलिंग बिल्कुल नहीं, और मेरे विश्वास को अभी तक तोड़ा भी नहीं है, तो आप नहीं करेंगे मुझे पता है। अगर और भी डिटेल से जानकारी चाहिए तो फिर ये हमारे ऑफिस के नंबर है seven four one two nine zero two nine double five, आप इस पर कॉन्टेक्ट कर लीजिए। तो दोस्तों आपको मैंने एक ब्रीफ बताया और आप, मुझे पूरा विश्वास है कि अब आप Assistant Professor के Interview की डायरेक्शन में एक सही दिशा में आगे बढ़ पाएंगे। तो मुझे लगा कि एक ज़रूरी चीज़ पे बात करनी चाहिए, मैंने आपसे चर्चा की और मुझे पूरी आशा है कि ये पूरा लेक्चर आपको मदद करेगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा और उनके माध्यम से फिर मुझे आगे और लेक्चर आपके लिए तैयार करने में मदद भी मिलती है। तो आप निरंतर खूब कमेंट्स करते रहिए, खूब खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और तैयारी को पराकाष्ठा तक पहुंचाते रहिए। अभ्यास करें, अभ्यास करें। थैंक यू वेरी मच मित्रों।